यह दोस्तों नमस्कार एक बार फिस्टी स्वागत है आपके अपनी यूटुब चैनल दियोजी के ट्रिक्स में दोस्तों मैं आपर हिंदी का फुल टेस्ट यहां पर सोल करने वाले हैं नमस्कार सभी को जैहिन देखे पहला कोशन दिया गया है कहा रहा है अथ का बिलोम सब्द क्या होता है अगर आप से बोले पूर्ण का बिलोम क्या होता है अगर आप से बोले समाप्त और समाप्त का क्या होता है तो प्रारम होता है अगला कोशन दिया गया है अनिवारे का बि दोस्तों कभी-कभी आपने पढ़ा होगा AAP कि SikuL में में होता है अन्यवारी भीष है हना उसका होता है सका होता है तिरोभाव को आपकर है the option in number और है यहां पर राइट हो जाएगा अगर हम आप से बात करें विभाव तो विभाव का होता हैं अनुभाव यह हम आपने पढ़ाओं यहां पर जो आपका अंसर है यहां पर जिसा कड़ी आ करते हैं बेन करते हैं अर्थात उसे खर्च करते हैं तो आप से क्या बनेगा यहां पर जिसका भी नंबर आ रहा है यहां पर राइट हो जाएगा बेन हो जाएगा आगे बड़ी एक कोशन दिया गया है आप पूर्ण का विलूम क्या हो जाएगा पूर्ण हो जाएगा और के युगम में से कौन तुरुटी पूर्ण है तुरुटी पूर्ण आप से पूछा गया है तो देखे अनुग्रा का होता है यहाँ पर अनंत का अंत होता है यहाँ पर जड़ का चेतन होता है आक्रस्ट का विक्रस्ट होता है क्या सेवन को अप्सन देना है क्या हो जाएगा यहाँ पर गलती किसमे हैं, किसमे गलती है, D नमबर पे या A नमबर पे, चल्दी से बताइए, A नमबर पे गलती है या D नमबर पे, देखे, A नमबर भी ध्यान दीजे, और D नमबर पे ध्यान दीजेगा, यहाँ पर क्या हो सकता है, तो दोस्तों यहाँ पर देखे, आप से दुरागरा होता है यह इस प्रकास से दुरागरा होता है याद रिखेगा दुरागरा होता है आगरा का दुरागरा होता है तो यहाँ पर गलती आपके ए वाले में है ठीक है ना और आकरस्ट का विकरस्ट होता है वह यहाँ पर जो गलती है वो आपके ए नमबर पर गलती है ठीक है आगे बड़ी ये कोशन दिया गया है यहाँ पर दिया गया है अलब्ब का विलूम क्या होता है अलब्ब है अलब्ब मतलब होता है लब्ब है अंतलब लाब हुआ और लाब नहीं हुआ तो यहाँ पर अंसर जो आपका विलूम हो जाएगा अना हूत तो अना हूत कहां पर है option देखे D वाला यहां पर answer right हो जाएगा आगे बड़ी कोशन दिया गया है अवर का विलूम सब दिन में से क्या है अवर का विलूम क्या होता है तो अवर का होता है क्या प्रवर होता है क्या होता है प्रवर प्रवर कहां पर है option B पर आपका दिया गया है वहें पर अगर आपसे पूछे लगुका क्या होता है तो आप कहेंगे सर लगुका दीर्ग होता है और कनिस्ठ का जेस्ट होता है अगला question दिया गया है अर्क के लिए बिमेल सब्दा आपको चुनना है अर्क के मतलब के सिकते हैं अनेकार्थी में तो देखें, यहाँ पर अर्क का मतलब दोस्तों यहाँ पर दिया गया है क्या? अपहण है, काढ़ा है, सूर्य है यह जो अंतर दिया गया है तो यह आपका इसका नहीं होता है अप्सन बनेगा, यहाँ पर आपका सिन नमबर है अनल का पर्यावची बताएगा अनल का पर्यावची क्या होता है चले अनल का दोस्तों यहाँ पर क्या होता है अगनी होता है, और अगनी के अगर बात करें तो आपसन आपका हो जाएगा एंबर इसका हो जाएगा अनिल मतलब होता है हावा तो इसका जवाब समगेगा एंबर इसका राइट हो जाएगा अगला कुछ न बताएगा कि उपाना उपाना का जो पर्यावाची है किसका है उपाना है यहाँ पर उपाना होता है जूता का किसका होता है जूता का होता है इसका जो आपसन है यहाँ पर एनमबरे राइट हो जाएगा अगला बताएगा समनार्थी जोड़े का उपयुक्त विकल्प आपको चुनना है समनार्थी जोड़े का विकल्प जो आपका उप्युक्त हो उसको आपको चुनना है देखे говоря उपियोगी का दिया गया है उपादेश दिया है इस्टिकार दिया है Angeles आगें हम ममसे बोले कि काक का सारंग है और आपका मयूर है होना पुषकर के जलासे और ताल दिया गया है भूमिका मही और धरा दिया गया है तो अनुपियूक्त पूछा गया है तो देखों यह योगी का उपा दे और आपका इस्टिकर यहाँ पर काक सारंग मयूर यहाँ पर आपसन देखे सी वाला आपका गलत दिया गया है अधर पुसकर भी सही है भूमी वाला भी सही है उपा वाला भी सही है अगला कोशन दिया गया है कमल का परेवची क्या होता है और कमल जो खिलता है वो किस पे खिलता है आप लोग जानते हैं यहाँ पर देखे कमल का होता है तामरस क्या होता है तामरस होता है यहाँ पर देखे सूमरस सूमरस बोला जाता है सराब को किसी कहते हैं सराप को कहते हैं रसाल किसे कहते हैं तो आम को कहते हैं रसाल कहते हैं यहाँ पर अम्ब जो होता है अम्ब अम्ब होता है जल का परयावची है ना यहाँ पर आगे बड़ी कोशन दिया गया है यहाँ पर आप से कह रहा है कौसल का पर्यावची नहीं है कौसल का पर्यावची नहीं है सोरा नंबर में कौसल मतलब होता है जैसे आपकी दच्छता हो गया कुसलता हो गया पटुता हो गया यहाँ पर जो दिया गया अभ्यागत क्या दिया गया है अभ्यागत तो 16 का option जो आपका C number है यहाँ पर आपका ये पर्यावची अभ्यागत इसका नहीं है यहाँ पर अगरा कोशन दिया गया है कामदेव का पर्यावची कौन सा है चले कामदेव का पर्यावची यहाँ पर 17 नमबर में तो जोस्तों कामदेव का पर्यावची होता है क्या रति-पति भी होता है जो कि वीडियो एक्जाम में भी पूछा गया था हमने बताया है कामदेव की पर्यावची हर एक एक्जाम में पूछी आती है तो जोस्तों यहाँ पर कामदेव की पर्यावची मनोज भी होता है ओप् परियाची क्या है? खगेश परियाची होता है और इसे हम लोग क्या कहते है? गरुन भी कहते हैं तो आप सँनग जिसका स्य बिलको राइड वजाएगा अगला बताईगा निम्निकित में से क्या गंगा का पर्यवची नहीं है देखे गंगा के पर्यवची में मन्दाकनी होता है मन्दाकनी होता है भागी रिथी होता है सुर्षरिता होता है लेकिन अगर बात करे कालिंदी तो आप बते ये कालिंदी किसका होता है तो आप कहेंगे सर कालिंदी होता है यमना का जो की बहुत बार पूछा गया है यमना का होता है यादर के अगरा कोशन दिया गया है सुद्ध सब्ध आपको बताना है यहाँ पर 12 नमबर में सुद्ध कौन सा है चले उज्जोलन दिया गया है यह उज्जोलन जो आपका है क्य सही है क्या उज्जुलन जो सही है बिल्कुल सही है पहला ही सही है क्यों यहां पर देखे उज्जुलन में यह आपका जो गलती लिखा है उज्जलन भी गलत दिया उज्जलन का है आपसन आपका ए नमबर इसका राइट हो जाएगा अगर बात करें यहां पर आपका 22 नमबर म याद रिखेगा यहाँ पर बोले में कभी कभी ए लगा देते ऐसा नहीं है अगरा कोशन बताएगा अपने हाथ से स्वयम काम करो यहाँ पर सुध दिवा किनमे से क्या हो जाएगा अपने हाथ से स्वयम काम करो अगर हम आप से करें कि अपना काम स्वयम करो यही आपका अंसर होगा क्योंकि काम करेंगे तो हां तो सही तो करेंगे ना पैर सुथोड़ों करेंगे तो आपसन जिसका ए नमबर बन रहा है राइट हो जाएगा नेस कोशन देखो दिया गया है कि सुद्ध वाकिन में से चुनना है चौबीस अमर में मैंने तीन कुर्सियां खरीदी मेरे भा गलती आपके किसमे है तो आपके ए पर गलती दी गई है अगला आप दिया गया है असुद्ध वाक की कौम सा है चब्विस अमर में कहारा है आज मैं यहीं रहूंगा आज मैं यहीं रहूंगा यह तो सही है सज्जन लोग भला ही सूचते हैं तो जो को गलती है आपके आपक यहाँ पर जो B-Number है वो आपका गलत हो जाएगा इसका सज्जन भला ही सूचते हैं क्योंकि सज्जन जो होंगे वो लोग ही होंगे न तो लोग लगाने के वसकता नहीं थी तो आपसना आपका B-Number है गलत दिया गया है आगे वड़ी यह कोशन दिया गया है कोरोना एक जानल तो यहां पर जीवाणू गलत दिया गया है दोस्तों अगला कोर्शन दिया गया है मुझे आज खाने का मन नहीं होती है तो दोस्तों यहां पर खाने का मन नहीं होता है क्योंकि हमको क्या है इस त्रिलिंग पूरलिंग का भी ध्यां रखना चाहिए तो मुझे आज खाने का मन नहीं होता है यह सुद्ध दोना चाहिए तो दोस्तो मन नहीं होती है यह गलता option आपका है option आपका बनेगा यहाँपर D number है गलत दिया गया है अगला है सभी मिलकर school जाता है तो भई याँ सभी मिलकर school जाता नहीं जाते होता है तो देखे आपका जवाब यहाँ पर गलती है क्या यहाँ पर कह सकता है सिर्फ सुद्ध पूँचा गया है न तो आप संदी सभी साथ स्कूल जाते हैं क्योंकि जब साथ जाएंगे तो मिलकर तो हो गई हो तो यहाँ पर यह लगाने की भी आउसकता नहीं थी अगरा बताएगा कि सुद्ध वाकिका चेन करना है क्या उसका सिमला जाना है नहीं उसे सिमला जाना है क्या उसे सिमला जाना है तो आप संदी कि आपका ड़ी नमबरे राइट हो जएगा उसे सिमला जाना है के लिएर हुआ अगला बताएगा अनियमित के लिए उचित वाक्याम सुनना है वीडियो को भाई लाइक सेर करते रहेगा जितने लोग याप पर जुड़ते हैं पुराने लोग तो याप लाइक सेर तुरंत करिए कुछ न कुछ सिखने को तो मिलता है अईसा तो है ने कि हिंदी की क्लास में आपका स्पीड न बने डेली कुछ न कुछ मिलेगा साथ में स्पीड भी आपकी बनेगी नए लोगों से भी आग रहा है कि वो लोग डेली क्लास लिया करें ठीक है ना और स्पीड को बढ़ाईए आप एकजाम में स्पीड अगर आपके अंदर है और वो तभी होगा जब डेली रिवीजिन करेंगे अनियमित दिया है और अनियमित के अगर बात कर ले तो दोस्तों देखे जो नियमा अनकूल हो ना वो यहाँ पर अंसर जो आपका एकत्ती सम्बर में भी हो जाएगा जो नियमा अनकूल ना हो क्योंकि यहाँ पर ना सब्द भी दिया है और अनिमित दिया गया है यहाँ पर आगे बड़ी एक कोशन दिया गया है कि जिसे नहीं जीता जा सके और जिसे जीता ना जा सके दोस्तों उसे बुलते अजे क्या होता है जे होता है जो कि ऑप्सन दिया गया है ए नमबर इसका राइट हो जाएगा अगला है जिसका जन्म छूटी जात इतने निचले वड में हुआ हो तो दोस्तों यहाँ पर देखे तेती संबर में तो आप कहेंगे सर जिसका जन्म छूटी जाती में हुआ है उसे कहा जाता है अंतियज, क्या कहते हैं अंतियज, और अंतियज जो दिया है, वो आपसंसी नमबर सब का जवाब बिल्कुल, राइट आ रहा है, आगे बड़ी एक question दिया गया है, जो मापा ना जा सके, चलिए, जो मापा ना जा सके, देखो, हमने बताया है, कि हिंदी की class, प्रेक्टिस लगाई आप 100% अपने प्रेक्टिस सेट में सबसे इच्छे स्कोर करेंगे ठीक है ना दिया गया जो मापा ना जा सके दोस्तों 34 अमर्क आप्टिस नहीं हो जाए अपका आपरिमें अप्शन नमबर इसका राइट हो जाएगा अगला ऐसा वेक्टि जिसके आने का दिन और समय पहले से क्या निशित नहीं होता है और जब निशित ना हो तो दोस्तों याद रिके अतिध कहते हैं ऑप्शन बनेगा यहां पर सी नमबरें राइट हो जाएगा अगला जो कभी ब आक्रमण किया गया हो जिस पर आक्रमण किया गया हो दूसे वो उतले हैं क्या आक्रांत बोलते हैं ऑप्शन बनेगा क्या यहां पर आपका सी नमबरें राइट हो जाएगा दोस्तों सी नमबरें अगला जिसे प्रमार द्वारा सिद्ध ना किया सके जिसे प्रमार द्वार सिद्ध ना किया सके जोस्तों यहां पर 38 मरच्छा कोशन है पूछा गया था अब यहाली में तो जोस्तों यहां पर होता है आपर में क्या होता है आपर में कहां पर है option C वाला इस कंसर है right हो जगा जिसका औराए C नमबर बनेगा अगला जिसका उपचार ना हो सके जिसका उपचार ना हो सके तो ऐसी बीमारी को दोस्तों क्या बोलते हैं असाद दि बोलते हैं देखे option लगबग सब का सयारा है यहां परंसर भी बनेगा अगला जो छींड ना हो सके जो छींड ना हो सके तो दोस्तों जो छींड ना हो सके उसे बोलते हैं अच्छे कभी कभी आपने सुना होगा बोलते हैं ना अच्छे पात्र मिल जाए तो कितना आनंदा है उसमें से खाना खत्म ही नहीं होता था अच्छे पात्र ऐसा पात्र होत अगर आपसे बोले तर्सम कौन सा है बयारी संबर में तो आप क्या जवाब देंगे आप यहाँ पर जवाब देंगे तर्सम में क्या बयारी संबर में option D यहाँ पर ग्राहक क्योंकि यह रा लगा हुआ है तो आपका जो अमसर बनेगा कौन D number हो जाएगा आगे बड़ी यह question दिया गया है क्या रहा है निमनिकी सब्दों में से तर्सम सब्दिन में से कौन सा है 43 संबर में तर्सम सब्दिन देखें आपर दिन को हमने बताया था तर्सम होता है और दिन का होता है दीवस मतलब यहाँ पर जवाब का है वो आपसे यह number इसका right हो जाए आप क्या जवाब देंगे आप यहाँ पर कहेंगे सर जी यहाँ पर जो आपका खा होता है तो खा का परिवर्टन च्छा हो जाता है तो आप च्छा हो जाता है तो आप क्या कहेंगे हाँ भीया एक बात यहाँ पर दिया दिया गया है क्योंकि दिन सब्द जो आपका होता है वो होता है तस्रम इस question में आप गोला लगा लीजिएगा ठीक है इस question में आप लोग गोला लगा दियेगा क्योंकि यहाँ पर कोई तस्रम आपका नहीं है यहाँ पर कोई नहीं है क्योंकि दिन जो आता होता है दिन वो आपका होता है यह इसमें गोला लगा लीजिए इसमें क्या होता है सरंगार और सरंगार कहा है तो Fenster के अगर बात करते हैं। दूस्तों वेट्चन भी है, सलाखा भी है और यह सलाखा दूस्तों आपने देखो वीडियो गजल्ट दिया होगा जिलोगों ने वीडियो एक्जाम दिया होगों के याद होगा सलाका पूछा गया था तो यहाँ पर देखे सलाका भी आपको दिखो मिल गया है ना यहाँ पर जो आपका दिया गया है क्या चार चार आपका तसम नहीं है अगला है निम्ड में से कौन से सब्दाप का तस्सम है सहतारी संबर में तो आप कहेंगे सर सहतारी संबर का जो आप सम्बनेगा यहाँ पर देखे छेत्र बनेगा क्योंकि यह जो च्छा है वो तस्सम में होता है अगला दिया गया है कौन से तस्सम सब्दाप का है और तस्वम सब देखे अगर बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर 18 संबर में क्या बनेगा चलिए यहाँ पर देखे कारण कारण जो आपका है यह तस्वम हो जाएगा क्योंकि इसका तत्वम होता है कारण क्या होता है कारण होता है अगला दिया गया है काटना का तस्वम क्या होता है तो दोस्तो बिलकु लिजी है काटना का तस्वम क्या हो जाएगा जिल्दी से कमेंट करें कोश्चन नमर 50 और पच्छास के अगर बात करते हैं तो दोस्तों यहां पर काटना होता है क्या करतन होता है क्या होता है इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में करिएगा देखते हैं इसका जवाब कितने लोग यहां पर देंगे आफ्लाइन कमेंट करिएगा इसका जवाब इन में से क्